पांचपावली पुलिस थाना अंतर्गत बंगाली पंजा निवासी अनवर खान के घर पर बड़ी मात्रा में प्लास्टिक की पतंग होने पांचपावली पुलिस को गुप्त जानकारी मिली थी। इसी जानकारी के आधार पर पुलिस ने छापामार कार्रवाई करके करीबन इक्यासी हजार नग प्लास्टिक पतंग, जिसकी कीमत सत्यासी हजार एक सौ पचास रुपयों का माल जब्त किया है। ऐसी जानकारी पांचपावली थाने के पुलिस उप निरीक्षक अविनाश जायभाय द्वारा दी गई है। बंगाली पंजा निवासी अनवर खान के घर में बड़ी मात्रा में प्लास्टिक पतंग होने की गुप्त जानकारी पांचपावली पुलिस को मिली थी। इसी जानकारी के आधार पर पुलिस ने छापामार कार्रवाई कर इक्यासी हजार नग प्लास्टिक पतंग जब्त किए गए, जिसकी कुल कीमत सत्यासी हजार एक सौ पचास रुपयों का माल जब्त कर मनपा के उपद्रव शोध पथक द्वारा दस हजार का जुर्माना भी वसूला गया है।
काल दिनांक सात एक दोन हजार बावीस रोजी सायंकाळी आठ वाजताच्या दरम्यान गुप्त बातमीदारमार्फत मान्य उपनी साहेब यांना माही गुप्त बातमीदारमार्फत माहिती मिळाली की इसमनामे अनवर खान राहणार बंगाली पंजा याच्या घरी महाराष्ट्र शासनाने प्रतिबंध प्रतिबंधित केलेले प्लास्टिकचे पतंगाचा माल विक्रीकरता साठवणूक करून ठेवलेला आहे. अशा मिळालेल्या माहितीवरून माननीय वपुनी साहेब तसेच आमचे ड डी बी डी बी पथक तसेच महानगरपालिकेचे उपद्रव्य शोध पथक अशा आम्ही गुप्त बातमीदाराने दिलेल्या माहितीवरून सदर इसमाच्या घरी गेलो असता सदर इसमाच्या घरी अंदाजे एक्क्याऐंशी हजार नग प्लास्टिकचे पतंग किंमत अंदाजे सत्याऐंशी हजार एकशे पन्नासचा माल मिळून आला. त्यानंतर महानगरपालिकेचे उपद्रव शोध पथकाने नमूद इस इसमाला जागीच दहा हजार रुपये दंड केला. तसेच सदरचा प्लास्टिकचा माल हा पुढील कारवाईकरता आशीनगर महानगरपालिका झोन इथे घेऊन गेलेले आहे. सदर इसमाचे कृत्य हे दुसऱ्यांदा असल्याने त्याला दहा हजार रुपये फाईन करण्यात आलेला आहे. यापूर्वी सुद्धा नमूद इसमावर पाच हजार रुपये दंडाची कारवाई करण्यात आलेली आहे.
पुलिस ने आगे की कार्रवाई के लिए जब्त की हुई प्लास्टिक पतंग को आशीनगर जोन में भेजा गया है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.